क्योंकि इसके बाद India में भी FD के रेट गिर जाएंगे। नौ से साढ़े नौ परसेंट का इंटरेस्ट रेट कोई बैंक ऑफर करती है? हाँ करती है। तुमको नहीं पता था, मुझे पता है, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। इससे पहले FD की वीडियो बनाई है, उसमें अच्छे से सब कुछ एक्सप्लेन करा है। इस वीडियो के बाद उसको जरूर देखना। दो ऐप बताऊंगा जिनसे FD बना सकते हो, हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। बाकी चीजें साथ में बताएंगे। सबसे पहले एक चीज ध्यान से सुनो, India के अंदर मल्टीपल टाइप की बैंक होती है, उन्हीं में से होती है स्मॉल फाइनेंस बैंक, जो छोटी बैंक होती है, ज्यादा इंटरेस्ट रेट ऑफर करती है नॉर्मल बैंक के कंपैरिजन में। आईसीआईसीआई, एसबीआई, Axis, इन बैंकों में चेक करोगे ना तो अभी के टाइम पे सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा, वो भी मैक्सिमम। ये नाइन परसेंट तक ऑफर करती हैं। अब दूसरा सवाल है, क्या इनमें पैसा सुरक्षित होता है? हाँ, आरबीआई के मुताबिक भारत की सभी बैंक में, केवल बैंक में पांच लाख तक का रुपए आपका सुरक्षित है। इसमें एक इंश्योरेंस होता है, वो गवर्नमेंट का इंश्योरेंस होता है, आपको उसमें ना तो कुछ पे करना पड़ता है, ना ही आपका कोई उसमें रोल है। पांच लाख तक रुपए है, बैंक अगर डूब भी जाती है तो आपको पैसे मिल जाते हैं, मिलते हैं। किसी भी इन्फ्लुएंसर पे कभी भरोसा मत करना, बट ये चीज गवर्नमेंट की है, so you need to trust on it. अब इसमें सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में आना चाहिए कि रजत ठीक है, स्मॉल फाइनेंस में डायरेक्ट अकाउंट ओपन कर लेंगे, बट ये स्मॉल फाइनेंस बैंक इसीलिए है क्योंकि इनके सर्विसिंग बहुत छोटे लेवल पे है, तो आपके नियर बाई इसकी ब्रांच तो होगी नहीं, तो कुछ एप्लीकेशन ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। जो सबसे पहली और सबसे पॉपुलर एप्लीकेशन है that is stable money, और ये कोई एफिलिएट वीडियो नहीं है, ना ही मैं इससे कुछ कमाता हूँ। एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको राइट साइड में दिख रहा है। देखो मेरा इन्वेस्टमेंट है ऑलरेडी इसमें सत्रह लाख रुपए का, तो मैंने इन्वेस्ट कर रखा है। वही चीज आपको बताऊंगा जिसमें मैं खुद बिलीव करता हूँ। इसमें आप ध्यान से देखो, इसमें पांच ऑप्शन है FD के। ये पहला है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक, दूसरा है Utkarsh small finance bank, Shivalik small finance bank, तीसरा है श्रीराम फाइनेंस और चौथा है बजाज फाइनेंस। अब ध्यान से देखो, ये शुरुआत के जो तीन ऑप्शन है ना, इसमें लिखा हुआ है up to five lakh insured, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से जो इंश्योरेंस की बात करी गई थी ना, वो इंश्योर्ड है। इन तीनों ऑप्शन में अगर पैसा डालोगे तो पांच लाख तक आपका इंश्योर्ड है। पांच लाख से ऊपर जाओगे तो बैंक डूबती है तो उसकी कोई Guarantee नहीं है, बट पांच लाख तक गवर्नमेंट की Guarantee है। बट ये बजाज फाइनेंस और श्रीराम फाइनेंस में करोगे तो इस टाइप का कोई इंश्योरेंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये बैंक नहीं है, ये है एनबीएफसी कंपनीज। ये बात क्लियर। अब let's say हम सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस में FD करते हैं, क्लिक किया, ये सारी डिटेल आपको आ गई है कि अगर आपके में सीनियर सिटीजन है तो आपको नाइन पॉइंट वन जीरो परसेंट का भी मिल सकता है। और लास्ट तक देखना, लास्ट में एक बैंक ऐसी बताई है कि अगर आप सीनियर सिटीजन हो तो आपको नाइन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का भी मिलेगा। अगर आप रेगुलर हो तो भी एट पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट मिलता है नॉर्मल बैंक के कंपैरिजन, और वन पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट ज्यादा, और विदाउट टेकिंग एनी रिस्क। कोई रिस्क नहीं है इसमें। तुमको जो डर लग रहा है ना, वो इसलिए लग रहा है क्योंकि तुमने कभी यूज नहीं किया। गवर्नमेंट के वेबसाइट पे जाओ, थोड़ा पढ़ो, सब क्लियर हो जाएगा। इसमें क्लियरली लिखा है, आराम से आप निकाल सकते हो। तो इन्वेस्ट पे क्लिक करते हैं। अब दूसरी बात है, FD बनाने के लिए स्टेबल मनी में किसी टाइप का कोई बैंक अकाउंट नहीं ओपन करना पड़ता उस बैंक के साथ। मेरे पांच हजार रुपए कट गए, बदले में यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। माई FD is completed. ठीक है, पांच हजार रुपए इन्वेस्ट करें, दो साल की मैच्योरिटी पीरियड है, पांच हजार नौ सौ छत्तीस रुपए मुझे मिलेंगे। तो इस एप्लीकेशन में आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, सूर्योदय का, उत्कर्ष का, शिवालिक का। तीनों पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। विद इंटरेस्ट पांच लाख तक आपका सिक्योर्ड है, तो चार लाख, चार लाख, चार लाख, बारह लाख तक इसमें आराम से इन्वेस्ट कर सकते हो। एक लाख रुपए इंटरेस्ट का मान लो। इसी में जो दूसरा बेस्ट ऑप्शन है दैट इज विंट वेल्थ। क्यों ये एक अच्छा ऑप्शन है? क्योंकि इसमें नॉर्मली आपको नाइन परसेंट मिलती है, पुराने वाले में मैक्सिमम eight point six five percent मिलती थी नॉर्मल पे, और सीनियर सिटीजन पे nine point one zero percent. But इसमें नॉर्मली आपको नाइन परसेंट और सीनियर सिटीजन हो तो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। तो मम्मी के नाम पे भी ओपन कर सकते हो, पापा के नाम पे भी ओपन कर सकते हो। तो इस टाइप से अगर आपके पास पचास लाख रुपए हैं तो ऐसे चार बैंक हो गई, अप्रोक्सीमेटली एटीन लाख वहां पे इन्वेस्ट हो गया। मम्मी के नाम पे कर दो तो एटीन लाख वहां पे इन्वेस्ट हो गया। तो इस हिसाब से आप वाइजली डिसीजन ले सकते हो अपने हिसाब से। मैं बस अपना ओपिनियन दे रहा हूँ। ये एप्लीकेशन आपने ओपन कर दी, चूज योर FD में देखिए मल्टीपल ऑप्शन है। यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक चूंकि एक बैंक है तो इसमें लिखा हुआ है D I C G C insured, मतलब इसमें पांच लाख तक का पैसा इंश्योर्ड है। ये इंश्योरेंस का नाम है, इसके बारे में आप पढ़ना जरूर। बजाज फाइनेंस में ऐसा कुछ भी नहीं मेंशन है, बाकी सारी डिटेल आपको देखने को मिल रही होंगी। नाउ कमिंग लेट्स से इसके अंदर क्लिक करते हैं। अब इसमें और उसमें स्टेबल मनी और विंट वेल्थ में थोड़ा सा डिफरेंस है। स्टेबल मनी में जब आप FD करते हो तो कोई अकाउंट ओपन नहीं होता, बट विंट वेल्थ में जब आप FD ओपन करते हो तो आपको सेविंग अकाउंट ओपन करना पड़ता है। इसी एप्लीकेशन के थ्रू आराम से ओपन हो जाता है। इसमें ये ऑप्शन है, let's say book my FD पे क्लिक करता हूँ, हजार रुपए मैंने चूज करा FD बनाने के लिए। यही इस एप्लीकेशन की बहुत अच्छी बात है कि आप हजार रुपए की FD भी आराम से बना सकते हो। यहाँ पे ऑप्शन है, पेमेंट पे गया, पेमेंट सक्सेसफुल हो गई है और ये FD हमारी बन चुकी है। यहाँ पे सारी आपको डिटेल दिख रही है। FD हमारी ये एक हजार रुपए की बन चुकी है। कंफर्मेशन आपको दो से तीन दिन में आ जाएगा। इस ऐप में भी मैंने मल्टीपल अमाउंट इन्वेस्ट कर रखी है, चार लाख बत्तीस हजार, वो आप देख सकते हो। मैं इसको खुद यूज करता हूँ, सो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लास्ट चीज, चारों बैंकें सुरक्षित है पांच लाख तक। बैंक डूब सकती है कोई बात नहीं, बट हमारे पास गवर्नमेंट का इंश्योरेंस है आरबीआई का, जो कि हमें प्रॉमिस करता है कि पांच लाख तक हमें मिल जाएंगे। तो एक बैंक में पांच लाख, चार बैंक में बीस लाख तक हमारे पैसे सुरक्षित है। इससे ज्यादा इन्वेस्ट मत करना, मैक्सिमम पांच लाख तक। और पांच लाख नहीं, इंटरेस्ट भी होगा तो मैक्सिमम चार या साढ़े चार लाख तक, दैट्स ऑल। मतलब इंटरेस्ट मिला के पांच लाख तक की अमाउंट होनी चाहिए। कोई भी कंफ्यूजन है FD से रिलेटेड प्लीज कमेंट। और ये लास्ट क्वार्टर है FD का, क्योंकि इसके बाद यूएस में FD के रेट गिर जाएंगे, इंडिया में भी कम हो जाएंगे। तो मुझे लगता है ये तीन month is the best opportunity to get maximum FD return. अभी भी कोई डाउट है प्लीज कमेंट।